नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप पूजा तमांग से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। अंतिम चरण में पहुँची राम मंदिर की तैयारियाँ। सोमवार तक जनता के लिए अस्थायी रूप से बंद किया गया राम मंदिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर में पूजा अर्चना की। अगले तीन वर्षों में देश नक्सलवाद से मुक्त हो जाएगा, कहा अमित शाह ने। छत्तीसगढ़ के बस्तर में आज सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में तीन नक्सली मारे गए। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भारत को सबसे भरोसेमंद देश और लचीली अर्थव्यवस्था बताया। और अब समाचार विस्तार से। अयोध्या में इस महीने की 22 तारीख को रामलला विराजमान की प्राण प्रतिष्ठा समारोह को ऐतिहासिक बनाने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ा जा रहा है। समारोह की सभी तैयारियाँ अंतिम चरण में हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल अयोध्या में तैयारियों की समीक्षा की और श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास को आश्वस्त किया कि श्रद्धालुओं को रामलला के दर्शन में किसी तरह की असुविधा नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने कहा कि यदि लोग बेहतर तालमेल के साथ अयोध्या में दर्शन के लिए आए तो उन्हें किसी तरह की असुविधा नहीं होगी। सरकार ने कहा है कि विकसित भारत संकल्प यात्रा के दौरान पांच करोड़ से अधिक लोगों ने निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ उठाया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि ग्राम पंचायतों और शहरी स्थानीय निकायों में अब तक करीब दो लाख स्वास्थ्य शिविर लगाए गए हैं। मंत्रालय ने कहा है कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत दो करोड़ इकसठ लाख आयुष्मान कार्ड जारी किए गए हैं। इस महत्वाकांक्षी योजना का उद्देश्य एक परिवार को हर वर्ष पांच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराना है। विकसित भारत संकल्प यात्रा के दौरान दो करोड़ बासठ लाख लोगों की तपेदिक की जांच की गई और करीब दस लाख लोगों को बड़े अस्पतालों में रेफर किया गया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि राष्ट्रीय कैडेट कोर की विभिन्न पहलुओं के माध्यम से देश के युवाओं में सामाजिक कौशल विकसित हो रहा है और यह गौरव की बात है। आज दिल्ली कैंट में गणतंत्र दिवस शिविर में एनसीसी कैडेटों को संबोधित करते हुए श्री सिंह ने कहा कि राष्ट्रीय गौरव सबसे मजबूत भावना है। उन्होंने कहा, राष्ट्रीय गौरव की इस भावना के कारण ही भारत को आजादी मिली। रक्षा मंत्री ने कहा कि वे एनसीसी कैडेट भी रहे हैं। उन्होंने कहा कि वर्तमान समय प्रतिस्पर्धा का है और इस युग में युवाओं के लिए न केवल पढ़ाई जरूरी है, बल्कि पढ़ाई के साथ साथ उन्हें शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से भी सक्षम बनना होगा।
श्री सिंह ने भरोसा जताया कि एनसीसी कैडेटों के समग्र विकास में बड़ी भूमिका निभाएगी और उनके व्यक्तित्व को निखारने में मदद करेगी। उन्होंने कहा कि कैडेट जिस भी क्षेत्र में जाएँगे, एनसीसी से मिली सीख उनके काम आएगी और वे देश के विकास में अपना सर्वश्रेष्ठ दे सकेंगे। इस अवसर पर श्री सिंह ने कैडेटों को उनके उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित रक्षा मंत्री पदक और प्रशस्ति कार्ड भी प्रदान किए। तमिलनाडु दौरे के दूसरे दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तिरुचिरापल्ली के श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की। विश्व प्रसिद्ध मंदिर के अंदर कई महत्वपूर्ण सन्निधानम हैं। प्रधानमंत्री को मंदिर के पुजारियों ने पूर्ण कुंभ सम्मान दिया गया। हमारी संवाददाता ने बताया कि श्री मोदी ने रामायण सत्संग में भाग लिया और कंबार आरंगम में ध्यान किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा को देखते हुए तिरुचिरापल्ली में सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए। प्रधानमंत्री की यात्रा वाले मार्ग को पूरी तरह से बंद कर दिया गया। प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए मार्ग के दोनों तरफ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता समेत बड़ी संख्या में लोग उपस्थित थे। यह पहली बार है जब किसी प्रधानमंत्री ने रामायण से संबंधित सभी चीजों की विशेष प्रस्तुति के लिए मंदिर में एक लंबा समय बिताया। श्री मोदी रामेश्वरम भी जाएँगे, वहाँ उनके स्वागत की जोरदार तैयारी की गई है। प्रधानमंत्री वहाँ श्री रामनाथ स्वामी मंदिर का दौरा करेंगे। वे नयनार और समुद्र में डुबकी भी लगाएँगे और 22 तीर्थों के दर्शन करेंगे। श्री मोदी आठ राज्यों की मंडलियों द्वारा रामायण की विशेष प्रस्तुति में भी भाग लेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि अगले तीन वर्षों में देश नक्सलवाद से मुक्त हो जाएगा। असम के तेजपुर में आज सशस्त्र सीमा बल के साठवें स्थापना दिवस पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में अगले तीन वर्षों में देश नक्सलवाद के प्रभाव से पूरी तरह मुक्त हो जाएगा। उन्होंने देश में नक्सलवाद का प्रभाव कम करने में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल और सीमा सुरक्षा बल के साथ साथ सशस्त्र सीमा बल की भूमिका की भी सराहना की। श्री शाह ने कहा कि एसएसबी न केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की रक्षा कर रहा है, बल्कि देश के सीमावर्ती क्षेत्रों की संस्कृति और विरासत के संरक्षण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। उन्होंने कहा कि एसएसबी सीमाओं की रक्षा करते हुए इसमें स्थानीय लोगों की भागीदारी भी सुनिश्चित कर रहा है। गृह मंत्री ने सीमावर्ती क्षेत्रों में मादक पदार्थों और हथियारों को बरामद करने में एसएसबी के सुरक्षा कर्मियों की भूमिका को भी सराहा। मोदी सरकार के प्रयासों का उल्लेख करते हुए श्री शाह ने कहा कि केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में पिछले नौ वर्षों में पौने दो लाख नई भर्ती की गई है। उन्होंने कहा कि आपराधिक न्याय प्रणाली से संबंधित नए कानूनों से शीघ्र न्याय मिलना सुनिश्चित होगा। गृह मंत्री ने कहा कि नए कानूनों के अनुसार अब किसी भी प्राथमिकी का निपटारा तीन वर्ष के अंदर करना होगा। उन्होंने एसएसबी के साठवें स्थापना दिवस के मौके पर एक डाक टिकट जारी किया और अनेक विभागीय परियोजनाओं का उद्घाटन भी किया।
छत्तीसगढ़ के जनजातीय बहुल्य बस्तर संभाग में आज सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में तीन नक्सली मारे गए। हमारे संवाददाता ने बताया कि बीजापुर ज़िले के बासागुड़ा के जंगलों में सुरक्षा बलों के संयुक्त तलाश अभियान के दौरान यह मुठभेड़ हुई। बीजापुर के पुलिस अधीक्षक अंजनेय वार्ष्णेय ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि यह मुठभेड़ नदेरा गाँव में हुई है। विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक भारत ने खुद को एक विश्वसनीय राष्ट्र और लचीली अर्थव्यवस्था के रूप में प्रस्तुत किया है। पाँच दिन से जारी विश्व आर्थिक मंच की बैठक कल स्विट्जरलैंड के दावोस में संपन्न हुई। भारत ने वैश्विक नेताओं के सामने देश की बढ़ती अर्थव्यवस्था के साथ मज़बूत संबंधों को लेकर अपना पक्ष रखा। बैठक में तीन केंद्रीय मंत्रियों, व्यापारिक नेताओं और कई राज्य के प्रतिनिधिमंडलों ने भारत की बढ़ती आर्थिक ताकत साथ अपना पक्ष रखा और कहा कि जो लोग विश्वसनीय और मज़बूत साझेदार के साथ व्यापार करना चाहते हैं, उनके लिए भारत एक भरोसेमंद देश है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भारत को सबसे भरोसेमंद देश और लचीली अर्थव्यवस्था बताते हुए ट्रस्ट शोरिंग की वकालत की। श्री वैष्णव ने कहा कि हमारी अर्थव्यवस्था आत्मनिर्भरता के साथ आगे बढ़ रही है। भारतीय रिज़र्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने अगले वित्त वर्ष के लिए सात प्रतिशत सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी वृद्धि का अनुमान व्यक्त किया। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भारत के समावेशी विकास का प्रदर्शन किया। हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि विभिन्न सत्रों में हुई घोषणाओं का भारत पहले ही लाभ उठा चुका है। लगभग तीन हज़ार वैश्विक नेताओं के बीच वैश्विक और क्षेत्रीय मुद्दों की लंबी सूची पर पाँच दिनों की गहन चर्चा इस उम्मीद के साथ समाप्त हुई कि वैश्विक अर्थव्यवस्था और व्यापार 2024 में बेहतर प्रदर्शन करेंगे और मौजूदा चुनौतियों से निपटने का रास्ता निकलेगा। भारत ने विश्वास के पुनर्निर्माण, अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने, भू राजनीतिक संघर्षों को समाप्त करने और जलवायु परिवर्तन, सामाजिक विखंडन और एआई जनित गलत सूचना और दुष्प्रचार से उत्पन्न जोखिमों से लड़ने के लिए सहयोग का आह्वान किया गया था। सरकार ने मीडिया संस्थानों और सोशल मीडिया मंचों को राम मंदिर कार्यक्रम से संबंधित झूठी, अपुष्ट और हेरफेर की कई की गई सामग्री प्रकाशित न करने की सलाह दी है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने अपने परामर्श में कहा कि यह देखा गया है कि कुछ असत्यापित, उत्तेजक और फर्जी संदेश फैलाए जा रहे हैं, विशेषकर सोशल मीडिया पर, जो सांप्रदायिक सद्भाव और सार्वजनिक व्यवस्था को बिगाड़ सकते हैं। इंडियन ओपन सुपर 750 बैडमिंटन टूर्नामेंट के पुरुष एकल सेमीफाइनल में आज शाम भारतीय स्टार शटलर एच एस प्रणय का मुकाबला विश्व के नंबर दो और छठी वरीयता प्राप्त चीनी खिलाड़ी यू क्यूई शी से होगा। मैच भारतीय समयानुसार दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर शुरू होगा। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।